फोर्स मोटर्स की अपकमिंग घुर्का 5 डोर वर्जिन को लदाक में टेस्किंग करते हुए स्पाइक कर लिया गया है जिसके बारे में मैं अपनी आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में अगर आप घुर्का और बाकी गर्णों से जुड़े कमपेरिजन रिव्यूस देखना चाहते हैं तो मिरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल का लिंक आपको पर आई बटन में मिल जाएगा चलिए फिर 2023 फोर्स गुर्का फाइव डोर वर्जिन की नई स्पाइड इमेजिस की बात करते हैं इस स्पाइड इमेज में आप गुर्का के टेस्टिंग विरिन को देख सकते हैं जो की ले लदाक में टेस्टिंग करते हुए स्पाई किया गया था इस टेस्टिंग विरिन में एलॉई वीज विटेड थे और इसका स्पेर वील भी एलॉई ही था फाइव डॉर गुरका में हमें एट इनेज के एलॉईज मिलेंगे इसके रावेश टेस्टिंग विरिन में और कुछ खास नहीं था चली अब दूसरी स्पाइड इमेज की बात करते हैं इस स्पाइड इमेज में आप इसके साइड पुफाइज जलक देख सकते हैं जहां इसके लॉईस क्लियरली दिख रहे हैं बाकी ये भी कन्फर्म होता है कि ये टेस्टिंग गुरका एक 5 डोर वर्जनी थी इसके लावे इसको फूट स्टेप भी दिया हुआ था जो की शाय से स्टैंडर फिटमेंट में आए तो ये तो होगी ट्वेन इमेज इमेज की बात चलिए अब इसके एकस्पेक्टेड एंजिन गेरबॉक्स कंबिनेशन की बात करते हैं इस एस्टिंग में हमें 2.6 लीटर डीजल इंजन मिलेगा जो की 90 पेस की पीक पावर और 250 नूटर मीटर का पीक टॉक पर यूस करेगा और इस इंजन के साथ हमें 5-speed manual gearbox मिलने वाला है 4-wheel drive system भी हमें इस SU में standard मिलेगा तो ये तो होगी 2023 गुर का 5-door version के expected engine gearbox combinations की बात चलिए अब इसके expected features की बात करते हैं इस SU में हमें LED headlamps, LED DRLs, front fog lamps, LED tail lights, 80-inch alloy wheels, all body cladding, towing hooks, snorkel, roof luggage carrier, touch screen system, manual AC, rain sensing wipers, automatic headlamps, digital MID, front glove box, bottle holders, adjustable headrest, front facing rear seats, manual day night IRVM, third row front facing rear seats, adjustable headrest in third row, driver seat height adjustment or rear wiper वाले features मिल सकते हैं Safety mess SU में हमें dual airbags, ABS, EBD, rear parking sensors, ESP, hill hold and hill decent control, traction control system, rear parking camera, और high speed alert system वाले safety features भी मिल सकते हैं तो ये तो होगी 2023 Gurkha 5-door version के expected features की बात चलिए अब इसके expected prices और expected India launch की बात करते हैं Force Motors नई Gurkha को 15 लाग से 22 लाग की बीच प्राइस कर सकती है और इसका expected India launch festive season में है और launch होने के बाद ये SUV डारेक्ली महिंद्रा थार के साथ compete करेगी तो ये थी मिली तरफ से upcoming 2023 Force Gurkha 5-door SUV से जुड़ी एक और update अगर आप कोई वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा और ऐसे ही वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए मेरे चैनल को भी सबस्क्राइब कर लिजेगा शुक्रिया